नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का अमेजिंग गार्डनिंग विद राहुल में। किसान भाइयों, आज हम जानेंगे कि Tissue Culture के जो एप्पल के पौधे होते हैं उसे किस प्रकार से लगाया जाता है, जिससे कि हमें जल्द से जल्द एक ही साल के अंदर फ्रूटिंग मिल जाती है। और Tissue Culture को लगाने का हमारा एक खास मकसद भी होता है। और एक बात जान लीजिए कि सिर्फ Tissue Culture के पौधे को ही नहीं, आप कोई भी एप्पल का पौधा हो या कोई भी परसिमन हो जो भी ठंडे जगह में उगा-, उगाया जाता है, जैसे पीच हो गया, प्लम हो गया, इन्हें भी आप इसी तरह के तरीके से लगाएं ताकि आपको जल्द से जल्द पौधे में फ्रूटिंग आ सके और साथ ही कोई भी रोग ना लग सके। देखिए, हम जो ऊपर का पौधा होता है सेब में, उससे तो स्प्रे लगा करके कोई रोग वगैरह आता है तो उससे बचा सकते हैं रोग बीमारी से, लेकिन जो नीचे का जो भाग होता है उसे हमें एक ही बार समय देना होता है, जो कि अभी लगाने के समय। अगर इस समय अगर हम सही तरीके से उसको लगा देंगे तो भविष्य में हमें कोई भी बीमारी देखने को नहीं मिलेगी। और साथ ही Tissue Culture में एक फ़ायदा भी होता है कि इसमें बीमारियां काफ़ी कम आती हैं। इसमें जो एप्पल के पौधे में जो सबसे बीम-, गंभीर बीमारी है रूट रॉट, ये भी काफ़ी कम लग, लगता है। तो आपको बताते हैं कि आज किस तरीके से लगाया जाता है Tissue Culture के एप्पल के पौधे को। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, आपको भी कोई भी पौधा को उसी तरीके से लगाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख रहे होंगे इसमें बर्ड्स भी बन चुका है एप्पल के पौधे में। सबसे पहले तो आप एक दो बाई दो बाई दो का एक गड्ढा खोद लें। उसके बाद अब हम जो अगला प्रोसेस है वो है खाद का। दोस्तों, हमने जो खाद इस्तेमाल किया है वो है वर्मी कंपोस्ट का खाद है। ये हमें छः रुपये किलो पड़ा। ये देखिए, ये दोस्तों हमें छः रुपये किलो पड़ा, एक बोरा पच्चीस किलो का था। और अगर हम इसे सीधा छोटा-छोटा पैकेट लेते हैं तो उसमें पंद्रह रुपये का पैकेट था। तो हमने एक बड़ा बोरा ले लिया है क्योंकि ये हमें ज़रूरत होती रहती है खाद की। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट है तो वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करें, नहीं तो आप गोबर की जो पुरानी सड़ी हुई खाद होता है उसको ट्राइकोडर्मा में अच्छा से मिला करके उसका इस्तेमाल करें। और ये ध्यान रखें कि गोबर जो है पुराना होना चाहिए। अगर नया गोबर होगा तो उसमें दीमक लगने का बहुत ज़्यादा खतरा बढ़ जाता है। तो इसीलिए आप अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट है तो वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करें, या फिर आप जो पुरानी सो-, सड़ी हुई गोबर है उसको अच्छा से ट्राइकोडर्मा में मिला करके उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक मुख्य बात किसान भाइयों, अगर आप जो ये गड्ढे हैं इसे आप अगर पंद्रह दिन पहले तैयार कर रहे हैं तो आप इसमें केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको तुरंत पौधे लगाने हैं तो आप केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ ना करें। और अगर आपके गड्ढे पहले से तैयार कर रहे हैं तो आप एन पी के फर्टिलाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों दवाइयों के पास। ये है दोस्तों M45, इसका जो काम है ये M45, ये हो गया सूडोमोनास fungicide है। अब आपको और एक, और एक fungicide दिखाते हैं, ये है आपका ट्राइकोडर्मा। तो इन तीनों चीज़ों की इस्तेमाल करेंगे हम। और एक बात का ध्यान रखिए किसान भाइयों, अगर आप कोई अलग पौधे को निकाल करके उसके जगह में कोई पौधा लगाना चाहते हैं तो आप अच्छे से उस मिट्टी को स्टेरिलाइज कर लें। उसके लिए आपको हाइड्रोजन पेरोक्साइड का इस्तेमाल करना होता है। उससे आपकी जो मिट्टी में जितनी भी बीमारियां रहती हैं वो सारी खत्म हो जाती हैं। तो आप जब भी रिप्लांटेशन करते हैं कोई पौधे की तो आप उसमें हाइड्रोजन पेरोक्साइड को मिला करके उसका मिट्टी को अच्छा से स्टेरिलाइज कर लें।
अब जो हमारा पहला काम होगा वो है बायो fungicide का इस्तेमाल करना। जी हाँ दोस्तों, अब हम सूडोमोनास को एक जो 10 लीटर का पानी होता है उसमें 10 ग्राम सूडोमोनास मिला करके उसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे, ताकि उसमें पानी में कोई भी लम्स ना रहे, जो ताकि कोई गुट्टी ना बने। उसको पानी में अच्छा से इस प्रकार से घोल देंगे। देखिए अब उसका जो पानी का कलर है वो पूरा एकदम वाइट हो जाएगा धीरे धीरे। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, सबसे पहले तो आप सूडोमोनास को 10 ग्राम लें एक बाल्टी 10 लीटर का पानी में और उसको अच्छा से मिक्स कर लें। इसके बाद जो हमारे पास जो एप्पल का पौधा आया हुआ रहता है उसे हमें यहाँ पर डाल देना है। ये देखिए दोस्तों, जो हमारा एप्पल का पौधा होता है ये है डॉर्सेट गोल्डन का है, टिश्यू कल्चर एम नाइन पर है। इसका दोस्तों हम लोग अल्ट्रा हाई डेंसिटी पर इसकी फार्मिंग कर सकते हैं। तो रूट स्टॉक के बारे में सारी जानकारी हम आपको आगे की वीडियो में देंगे। अब देखिए दोस्तों, हम इसके जड़ें हैं उसको अच्छा से इसमें 10-15 मिनट तक, जब तक हम गड्ढा को अच्छा से तैयार करते हैं और अलग सारी भी दवाई को दवाइयों को डालने के दौरान इसको वहीं पे छोड़ दें, ताकि ये जो इसका जड़ है इसमें बायो fungicide का अच्छा से इसमें इस्तेमाल हो जाएगा। ये है दोस्तों M45। इसका जो मुख्य काम रहता है दोस्तों वो है जड़ों को सुरक्षा करना तो रहता ही है, और ये जड़ों को फास्ट ग्रोथ करने में मदद करता है, ताकि इसकी जो जो जड़ें हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी ग्रो कर सके। इसको भी हम लोग सेम मात्रा में लेना है, एक दस लीटर का पानी में दस ग्राम M45 को डाल दें और इसको भी अच्छा से इस प्रकार से मिक्स करें ताकि इसमें कोई भी गुट्टी ना बने, और इसको एकदम पानी के साथ अच्छा से मिक्स कर ले इस प्रकार से। इसका कलर पीला होता है, आप देख रहे हैं कि इसमें जो कलर है वो पीला होता जा रहा है धीरे धीरे। इसको पूरी अच्छी तरह से हमें घोल लेना है। अब हम डाल रहे हैं दोस्तों दोस्तों इसमें, इसका नाम है गैमक्सिन। ये खास करके हम दीमक को जो हटाने के लिए इसको डाला जाता है, ताकि इसमें हमें दीमक की कोई भी परेशानी ना आए लगाने के बाद। तो हम इसमें गैमक्सिन डालेंगे। ये दोस्तों हमने गैमक्सिन डाल दिया है और इसको अच्छे से अभी मिट्टी में मिला देंगे। और इस बात का हमें ध्यान रखना है कि गैमक्सिन को बहुत ज़्यादा मात्रा में ना डालें, वही 10 से 15 ग्राम आप डाल सकते हैं आसानी से इसको पूरी मिट्टी के लिए। एक गड्ढे में 10 से 15 ग्राम गैमक्सिन काफ़ी होता है। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब जो हमारा एप्पल का पौधा था, जो हमें हमने सूडोमोनास में इसको डुबो के रखा था इसके जड़ को, अब इसको लाएंगे और इसके बाद जो M45 होता है अब उसमें हम लोग इसमें डाल देंगे। बस इसको डाल करके अच्छे से इसको जड़ों में मिला देना है। अब फिर से हम इसको निकाल करके अब लगाने की प्रक्रिया में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अब आते हैं लगाना कैसे है इसको। तो आप जब आपका गड्ढा तैयार हो, हो जाता है, देखिए इस प्रकार से हमने गड्ढा तो तैयार कर लिया है। अब जो ये M45 का जो हमने घोल बनाया था, मिश्रण था, इसको हम इसमें डाल देंगे पूरी मिट्टी में। और इस बात का ध्यान रखें, अगर आपके पास चिकनी मिट्टी है तो हल्का सा बालू मिला दें, नहीं तो जो मिट्टी होता है आपका बहुत ही चिपचिपा हो जाता है और पानी अंदर जा नहीं पाता है। तो मिट्टी को हल्का करने के लिए हम लोगों ने तो वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल किया ही है, लेकिन इसमें हल्का बालू का मिला देंगे तो और ही अच्छा से वो जा पाएगा पानी अंदर। अब देखिए पानी तो अंदर चला गया है पूरा। अब हम इसको लगाएंगे हल्का सा गड्ढा करके पानी। अब पानी डालने का जो मुख्य कारण है वो है उसमें कोई भी हवा ना रहे, तो हवा को निकालने के लिए हमें पानी मिलाने की ज़रूरत होती है।
seb ke poudhe ko लगाने के बाद ये जो हमारे पास सूडोमोनास का पानी बच गया होता, इसे भी हम seb ke poudhe के ऊपर डाल देंगे, ताकि ऊपर से भी इसको बायोफंगिसाइड का इस्तेमाल हो जाएगा और इस पर कोई बीमारी नहीं आएगी। और एक बात किसान भाइयों, मैं जो पौधे को लगाने के बाद जो दो दिन के बाद इसका कैसे ग्रोथ शुरू हो गया है, मैं आपको इसी वीडियो में उसके बारे में भी एक अपडेट दे दूंगा। seb ke poudhe को लगाने के बाद आपको रोज़ रोज़ पानी नहीं देना है, ठीक है, क्योंकि अभी ठंडे का मौसम है और अभी ज़्यादा जो पानी है वो वाष्पीकृत होकर ऊपर नहीं जाता है। तो आप मिट्टी की नमी को चेक करें और अगर नमी नहीं है उसमें तब उसमें पानी डाल सकते हैं, अगर नमी बनी हुई है तो उसमें पानी ना डालें। दोस्तों ये हमारी दादी हैं जो हमें काफ़ी मदद करती हैं पौधे लगाने में। ये दोस्तों दो दिन के बाद का अपडेट है। आप देख रहे होंगे ये जो मैंने पौधा मंगाया था इसमें प्रॉपर फ्लावर बड जो है बनने शुरू हो गए थे। और ये है दोस्तों अन्ना का पौधा, इसमें भी देखिए आप ग्रोथ शुरू हो गया है, जो बीमे हैं वो फटने लग गए हैं। तो आपने देखा दोस्तों अपडेट में कि हमने जो इसका प्रॉपर लगाने का जो प्रोसेस है वो बिल्कुल सही रखा है और इसीलिए इसके बीमे हैं बहुत जल्दी फटने लग गए हैं और इसमें ग्रोथ शुरू हो गई है। तो आप भी ऐसे लगाएं एप्पल के पौधे को ताकि आप में कोई भी बीमारी ना आए आपके पौधे में और साथ ही आपको एक साल के भीतर ही भीतर जल्दी से फ्रूटिंग लग सके tissue culture के पौधे में। तो दोस्तों मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो पर। खुश रहें, मस्त रहें, धन्यवाद।